नमस्ते, वेलकम, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके प्यारे चैनल लक्ष्य विजय में। आज 6 जून है। 6 जून से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं की बात करता हूँ तो उन्नीस सौ अठारह सौ अठारह सौ सड़सठ, एटीन सिक्सटी सेवन की बात है। बाबा खड़क सिंह जो कि एक स्वतंत्रता सेनानी थे, इनका जन्म आज़ादी से पहले वाले पंजाब प्रांत के सियालकोट सियालकोट वर्तमान समय में पाकिस्तान में आता है, इसीलिए मैंने आज़ादी से पहले के भारत की बात कही है और आज़ादी से पहले के पंजाब की बात कही है। तो आज़ादी से पहले के पंजाब के सियालकोट में हुआ था। बाबा खड़क सिंह भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के एक सक्रिय सेनानी थे। इलाहाबाद, जिसे वर्तमान समय में हम लोग प्रयागराज के नाम पर जानते हैं, तो इलाहाबाद से लॉ की यानी कानून की शिक्षा लेने के बाद वे जल्दी ही सिखों के मुद्दों और भारत के स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय हो गए। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान आपको सिख गुरुद्वारों के अंदर जो एक धार्मिक भ्रष्टाचार मिलेगा, उस भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए शिरोमणि गुरुद्वारा कमेटी का गठन किया गया, जिसमें बाबा खड़क सिंह जी का भी बड़ा जबरदस्त योगदान रहा और वे शिरोमणि गुरुद्वारा कमेटी के पहले अध्यक्ष चुने गए। इस कमेटी ने धीरे धीरे करके जो महंतों के द्वारा की जा रहा आ, किया जा रहा गुरुद्वारों में भ्रष्टाचार है, उसके ऊपर नियंत्रण लगाने का काम किया। साथ ही साथ शिरोमणि गुरुद्वारा कमेटी ने अपना एक अन्य संगठन बनाया, इसी नाम से बनाया, जो कि राजनैतिक तौर पर सक्रिय रहा भारत की आज़ादी और भारत के स्वतंत्रता संग्राम में जिसने खूब बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, जिनमें बाबा खड़क सिंह ने भी हिस्सा लिया। 1988 में उनके आज़ादी को लेकर उनके योगदान को ध्यान में रखते हुए तत्कालीन भारत सरकार तत्कालीन भारत सरकार के प्रधानमंत्री हुआ करते थे श्री राजीव गांधी। तो तत्कालीन भारत सरकार ने उनके नाम पर एक भारतीय टिकट भी जारी किया। इसी प्रकार से 6 जून की एक अन्य घटना की ओर चलते हैं तो एक अन्य महान क्रांतिकारी उपेंद्र नाथ बंदोपाध्याय जी का जन्म 1879 में पश्चिम बंगाल के चंदन नगर में हुआ था। वे भारत की आज़ादी के लिए संघर्ष करने वाले क्रांतिकारियों में से एक थे। अलीपुर षड्यंत्र केस के प्रमुख क्रांतिकारियों में भी उपेंद्रनाथ शामिल रहे।
उन्होंने अरविंदो घोष, जो कि एक महान क्रांतिकारी भी रहे और विशेषकर 1905 में बंगाल विभाजन के खिलाफ उठने वाले भारत के पहले राष्ट्रवादी आंदोलन में जो बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया तो उपेंद्र नाथ जी ने अरविंदो घोष की जो पत्रिका, जिसका शीर्षक हुआ करता था वंदे मातरम, इस पत्रिका में कार्य किया, खूब बढ़ चढ़कर कार्य किया और देश के लोगों को अंग्रेज़ों के प्रति, उपनिवेशवाद के प्रति जागरूक करने का काम किया। 1907-8 तक आते आते यह राष्ट्रीय आंदोलन थोड़ा कमज़ोर पड़ा। अरविंदो घोष राजनीतिक रूप से संन्यास ले लेते हैं और एक संस्था बनी थी जिसका नाम था अनुशीलन समिति। अनुशीलन समिति भी अपने कारणों, कुछ कारणों की वजह से अब भंग की जा चुकी थी। तो अब बंदोपाध्याय जी ने युगांतर समिति के साथ मिलकर अपनी गतिविधियों को आगे बढ़ाया। उन्होंने युगांतर पत्रिका के संपादन में भी बढ़ चढ़कर कार्य किया है और इस पत्रिका के द्वारा उन्होंने क्रांतिकारी विचारों का, जो कि अंग्रेज़ी सरकार के विरुद्ध थे, उनका प्रचार किया। आज़ादी की लड़ाई में, क्रांतिकारी गतिविधियों में उन्होंने सक्रिय रूप से भाग लिया और जब उन्हें अंग्रेज़ी सरकार के द्वारा पकड़ा गया तो उन्हें भी काला पानी की सजा सुनाते हुए सेलुलर जेल में बंदी बना लिया गया। 6 जून की महत्वपूर्ण घटनाएँ जो भारतीय इतिहास, हमारे राष्ट्रीय आंदोलन, आज के हमारे व्यक्तित्व को बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, उनसे जुड़ी हुई बातें थी जिनकी चर्चा मैंने आपके साथ किया। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारियाँ, ये वीडियो आपको अच्छा लगता होगा, पसंद आता होगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा, चैनल लक्ष्य विजय को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Have a good day.